अब कुछ खबरें जिलों से। राज्यपाल अनुसुईया उइके ने शुक्रवार को सूरजपुर जिले के पंडो नगर में बने राष्ट्रपति भवन का अवलोकन किया। इस दौरान उन्होंने प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के छायाचित्र पर पुष्प अर्पित कर उन्हें नमन किया। राज्यपाल ने कहा कि बड़े गर्व की बात है कि देश के प्रथम राष्ट्रपति ने गाँव के इस छोटे से भवन में रात्रि विश्राम कर अति पिछड़ी जनजाति समुदाय से भेंट कर और उन्हें अपना दत्तक पुत्र बनाया था। राज्यपाल ने पूरे परिसर का भ्रमण कर भवन के ऐतिहासिक महत्व के संबंध में विस्तारपूर्वक जानकारी ली। इस दौरान उन्होंने गाँव के पीआईटी में चयनित पंडो जनजाति के तीन विद्यार्थियों सहित पंडो जनजाति के वरिष्ठ सदस्यों एवं पदाधिकारियों का सम्मान कर उनकी हौसला अफजाई की। प्रदेश के ज्यादा से ज्यादा युवा देश सेवा की ओर अग्रसर हों, इसी उद्देश्य को लेकर जिला सैनिक कल्याण बोर्ड राजनांदगांव द्वारा कोचिंग की शुरुआत की गई है। इसके माध्यम से शारीरिक दक्षता बढ़ाने के लिए 2 अप्रैल से प्रशिक्षण शिविर शुरू किया जा रहा है। जिला सैनिक कल्याण बोर्ड के अधिकारी पूर्व नौसेना कैप्टन एसी पोखरियाल ने बताया कि छात्रों का फौज के प्रति रुझान बढ़ाने डिफेंस अकादमी के सहयोग से कम शुल्क पर प्रशिक्षण शिविर प्रारंभ करने जा रही है। ये प्रशिक्षण शिविर तीन माह से चार माह तक का होगा, जिसमें छात्र छात्राओं को लॉजिंग बोर्डिंग की सुविधा होगी। बीजापुर माड़ डिवीजन अंतर्गत इंद्रावती एरिया कमेटी के मिलिट्री प्लाटून नंबर 16 के डिप्टी कमांडर मीठू कश्यप ने एएसपी डॉक्टर पंकज शुक्ला के समक्ष आत्मसमर्पण किया। वो 2008 में प्लाटून सदस्य के रूप में भर्ती हुआ था तथा मार्च 2013 में प्लाटून नंबर 16 में सेक्शन ए डिप्टी कमांडर के रूप में पदस्थ था। वो दिसंबर 2009 में नारायणपुर थाना के उषा क्षेत्र बट्टू में पुलिस पार्टी पर एम्बुश लगाकर फायरिंग की घटना में शामिल था, जिसमें दो जवान शहीद हुए थे।